तो दोस्तों आज मैं आप लोग का ज्यादा टाइम नहीं लोगा इस फॉर्मिंग वाश के बारें बताने के लिए मुझे पता कि आप लोग का टाइम का बहुत ज्यादा कीमती है तो मैं आपको बहुत चोटा सा वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप आप आपना कार को किस आपको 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 आज सही तरीका बता हमागा कैसे करते हैं वाशिंग सेंटर में चोलोग करते हैं वह شाण वह लोग इतना कम खर्शे में कैसा करते तो जो वाशिंग संटर में वाश करते आगर आपका भी अगर वाशिंग सेंटर है तो उसके रिए सबसे पहिलए आपको एक एंक ऊप्रिर सो चाहिए और उसका पर आपको एक नंबर सा पाइप चाहिए और आपको यह जो फो मिन्ग गन चाहिए तो आपको एक मुझे एनी कर सकते ठीक है फेस्बुक में आपको नंबर दिया हुआ आप मुझे आरेक्ट यहाँ से कॉल कर सकते क्या डीटेल है क्या नहीं अगर आपको अगर यह गर खडिदना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूगा एमोजन से आप उहाँ से डारेक्ली खडिद सकते इ इसके लिए क्या चाहिए में तो आपको इसके लिए कंप्रेसर चाहिए और यह जो गन स्पेशल गान आता इसके लिए अपको गन चाहिए बस और कुछ नहीं पर बहुत लोग ऐसा मेरेको फोन को कुछते कि भाई मैंने जो इस्टार की मशीन लिया या तो रेस्टेक का लि है उसमें जो है आपको बहुत सारा जो है लिक्वीड यूज होता है एक कार यूज करें मालब वाशिंग करने के लिए मालब 250 ml से लेकर आजा लिटर तक आपको शेंपू लग सकता है पर आप अगर यह कंप्रेसर सिस्टम यूज करोगे ना तो इसमें आपको एक लिटर श शेंपू है इसा है तो आप एक लिटर शेंपू में जो है 200 रूप में आप 20 गाड़िया हो सकते हो पर आप अगर नौजल सिस्टम यूज करोगे जो दूसरा जो प्रिशर मशीन के गन के सामने लगता है वह यह कार दोने के लिए आदा लिटर शेंपू चाहिए